हलो साथियो नमस्कार मैं सुधाकर सिंग आप सभी लोगों का आपके अपने पसंदीदा चैनल सुधाकर सिंग एजुकेशन हब पर हार दिग बंदन अभी नंदन और शागत करता हूँ मैं उमीद करता हूँ कि आप साथ लोग बेतर होंगे और अपनी पढ़ाई को लगातार एक स्मूथ बे में जारी किये होंगे तो दोस्तो काफी दिनों के बाद आज हम लोगों के बीच में चर्चा हो पा रही है मुलाकात हो पा रही है दोस्तो आज जो हम लोग बात करेंगे वह वाल मनोवी ज्यान पर चर्चा करेंगे जो विभिनिप्रतियोगी परिच्छाओं में बहुत ही महतवपूड है यहां से प्रस्ण बनना हंडेट परसंट तय है चाहें आप यूपी टेट ले लो चाहें सी टेट ले लो चाहें सुपर टेट ले लो चाहें आप एम्पी टेट ले लो राजिस्थान टेट ले लो किसी भी राजिक के अगर आप टेट सुपर टेट के अगर वात करेंगे तो वाल मनोवी ज्यान में यहां से प्रस्ण पू करेंगे वारतालाब करेंगे तो आज का जो हमारा टॉपिक है विकास एनिकी ग्रोथ टॉपिक का नाम क्या है आज हमारे टॉपिक का नाम है विकास एनिकी ग्रोध तो विकास क्या है सबसे पहले प्रशन उठता है कि विकास क्या है तो दोस्तों विकास की अगर हम बात करें विकास के अगर हम बात करें तो बालक के विकास की प्रिक्रिया जो बालक के विकास की जो प्रिक्रिया होती है जनम से पूर्व जब माता के गर्व में आता है तब ही से विकास की प्रक्रिया होती है आरंब हो जाती है अगर हम बात करेंगे कि बालक की विकास की प्रिक्रिया जनम से पूर्व माता के गर्व में आते ही प्रारंब हो जाती है और जनम के बाद सैस्वा वस्था बाल्या वस्था किसोरा वस्था प्रोडा वस्था तक क्रमसा चलती रहती है कब तक चलती है यह जो बालक के अंदर विकास की प्रिक्रिया है जब जणम के वाद जो होती है उए सैश्वावस्था, बाल्यावस्था, किसोरावस्था और प्रोडवस्था तक क्रमसा चलती रहती है दोस्तों अगर हम बात करें इस प्रिकार वह विकास विभिन अवस्थाओं से वालक जो होता है गुजरता है अगर हम बात करें विकास में होने वाले परिवर्तन के अगर हम बात करें तो विकास में होने वाले परिवर्तन हर लौक महोदे जी एक हमारे मनोवे ज्ञाने कुए जिनों ने चार बरगों में वाटा है हर लौक महोदे जी ने विकास में होने वाले परिवर्तन चार भागों में वाटे हैं कौन-कौन से भाग है नंबर एक आकार में परीवर्तन क्या होता है बालत जब छोटा उता है दीरे दीरे उसके आकार में क्या होती है ब्रदि होती है और आकार में उसके परिवर्तन होता रहता interaction impact कि अनुपात में परिवर्तन होता है क्या होता है अनुपात में परिवर्तन होता है उसके बाद प्राणी आकरतियों का लोप हो जाता है क्या होता है और नई आकरतियों का क्या होती है प्राप्ति होती है अगर हम बात करें विकास के आधार क्या क्या है विकास के आधार क्या ह तो विकास के आधार दो है नंबर एक वनसानुक्रम और नंबर दो वातावरण यहीं कि वालक के अंदर जो विकास की जो आधार होती है वह वनसानुक्रम और वातावरण के आधार पर पर जो होता है उसका विकास होता है अगर हम बात करें विकास के कारड विकास के जो अगर कारड होते हैं वह क्या होते हैं अधिगम और परिफक्ता क्या होते हैं अधिगम और परिफक्ता अधिगम का मतलब होता है सीखना लर्निंग यही क्या और परिफक्ता अपने आप में परपूर होना यह क्या हैं विकास के कारण हैं अधिगम और परिपक्ता विकास के कारण हैं अगर हम बात करें कि विकास को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं यहीं कि हमारे विकास नहीं कि ग्रोथ में कौन-कौन सी ऐसी चीजें जो बाधाएं उत्पन करती हैं विकास को रोकती हैं विकास में होने वाले कारक कौन कौन से हैं तो विकास में होने वाले कारक नमबर एक बुद्धी बुद्धी क्या होती है बुद्धी कम जादा भी होती है इससे भी क्या होता है वालक का बालक के विकास में यह कारक होता है नमबर दो यौन नमबर तीन अंतसरा विग्रंथियां नमबर चार पौश्टिक भोजन अगर प्राप्त नहीं होता है त नमबर पांच अगर हम बात करें यदि सुद्ध वायू और जो है प्रिकास अगर नहीं मिलता है तो वालक के अंदर मनुष्य के अंदर विकास रुक जाता है नमबर छै रोग और चोट अगर लग जाते हैं आपने देखा होगा कोई भी छात्र हो अगर उसको रोग चोट नमबर नो परिवार में इस्थान क्या है ये मुख्य चीजें हैं जो वालक के अंदर विकास को प्रोहवित करने वाले कारक हैं अगर हम बात करें विकास की अवस्थाएं क्या क्या हैं विकास की अवस्थाएं क्या क्या हैं तो विकास की अवस्थाओं की अगर हम बात करें तो सामानने रूप से सभी मनोवे ज्यानिकों के अनुशार विकास की अवस्थाओं को निमने रूप में वर्गी करत किया गया है विभिन मनोवे ज्यानिकों के अनुशार जो है विकास की अवस्थाओं को निमने रूप में वर्गी करत किया गया है नमबर एक हम बात करें प्रारंबिक वाल्यकाल प्रारंबिक वाल्यकाल की जो अवस्था होती है जनम से लेकर के वारे वरस तक की होती है कितनी जनम से लेकर के वारे वरस की जो अवस्था होती है वह प्रारंबिक वाल्यकाल कहलाती है पूर्व की सोरा अवस्था जो 12 वरस से ले करके 16 वरस तक की होती है नमबर 3 अगर हम बात करें की सोरा अवस्था 16 वरस से ले करके 21 वरस की जो अवस्था होती है वह क्या कहलाती है की सोरा अवस्था वयस का वस्था जो होती है वह एक किस वरस के वाद की जो अवस्था होती है वह वैस का वस्था कहलाती है अगर हम बात करें कुछ मनुवैग ज्यानिकों ने प्रारंबिक वालिकाल को निम्न वर्गों में बाटा है कौन कौन से वह निम्न वर्ग हैं जिन में कुछ मनुवैग ज्यानिकों ने पूर्व पूर्व वालेकाल को वाटा है, नमबर एक अगर हम बात करें, शैसव जिसे हम इनफैंसी के नाम से जानते हैं, जिसे जनम से लेकर के तीन बरस की उम्र जो होती है, वह क्या कहलाती है, सैसव इनफैंसी कहलाती है, नमबर दो अगर हम बात करें, तो पूर्व वालेकाल की जो उम्र होती है वह पूरु बाले काल कहलाती है अगर हम बात करें अधियन की दृष्टिगटत को देखते हुए डटर अर्नेस्ट जॉनस महोदे जी हैं जिनों ने डटर अर्नेस्ट जॉनस महोदे के अनुसार किया गया वर्गी करड़ सर्वाधी के उप्युक्त माना गया है क कि जो ड्डर अर्नेस्ट जॉنتंस के अनुसार वर्गी क्रत्थ किया गया जो अध्यन है उसके कि वारे में अगर हम बात करें अच्छ अभशित मongoday जी ने जो बताया है सबसे पहले उन्होंने कहा है कि सबसे पहले नंबर एक सैस्वा वस्था जो होती है वह 0 से लेकर के 5 वरस या 6 वरस की अवस्था जो होती है वह सैस्वा वस्था कहलाती है कहीं कहीं पर आपको मिलेगा किताबों में 0 से 5 वरस की उम्र को सैस्वा वस्था कहा जाता है और या 0 से 6 वर की उम्र को सैश्वा वस्ता कहा गया है नंबर दो अगर हम बात करें तो बाल्या वस्ता बाल्या वस्ता की जो उम्र डाक्टर अर्नेस्ट जोंस महोदे ने वताई है वह च्छै वरस से लेकर के बारे वरस की जो उम्र होती है वह बाल्यकाल की वस्ता कहलाती है चैसे वारा वर अवस्था का नाम दिया नमबर चार अगर हम बात करें प्रोडा अवस्था अठारा वरस से उपर की जो अवस्था है उसको प्रोडा अवस्था डक्र अर्नेस्ट महोदे जीने का तो दोस्तों आज हमने आपको विकास के बारे में बताया विकास की अवस्थाओं के बारे में बताया और डक्टर अर्नेस्ट जोंस महोदे ने बरगी करड किया है उसके बारे में बताया दोस्तों आपको हमारा वीडियो कैसा लगा अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और चैनल को अगर पहलिवार अगर आप चैनल पर विजिट कर रहे हैं त दोस्तो और इसको शेयर करें दोस्तो आज के लिए इतना ही थैंक यू बेरी माच बिस यू ओल दा वेस्ट